Hello students, welcome to DC lessons from the house of Navankur. आज हम पढ़ेंगे कक्षा सात विषय गणित का अध्याय नौ। आज हम इसका भाग दो पढ़ेंगे, जिसका नाम है परिमेय संख्याएँ। हमारा पहला प्रश्न है, योग ज्ञात कीजिए। तो इसका पहला है पाँच बटे चार प्लस, फिर है ब्रैकेट में माइनस ग्यारह बटे चार। तो हम इसको अब सॉल्व करते हैं तो आंसर देखते हैं। पहले नंबर हम क्या करते हैं, प्लस माइनस में एलसीएम लेते हैं, हर का एलसीएम लेते हैं। तो हर में क्या दिया है, चार और चार। तो चार और चार का एलसीएम निकाल के क्या आएगा, चार। फिर हम जब एलसीएम निकालते हैं तो ऊपर की संख्याएं क्या आ जाएंगी, पाँच। फिर है प्लस और माइनस, प्लस और माइनस में क्या होंगे, माइनस। फिर क्या है, ग्यारह। तो पाँच माइनस ग्यारह बटे चार। अब हम पाँच में से ग्यारह को माइनस करेंगे तो क्या आएगा, माइनस छः बटे चार। अब हम माइनस छः बटे चार में दो से भाग देते हैं तो क्या संख्या निकल कर आती है भाग देने पर, माइनस तीन बटे दो। अब है दूसरा, पाँच बटे तीन प्लस तीन बटे पाँच। तो यहाँ भी हम हर को बराबर करने के लिए पाँच बटे तीन में पाँच का गुणा करेंगे अंश और हर में, और तीन बटे पाँच में तीन का गुणा करेंगे अंश और हर में। तो देखते हैं गुणा करने पर संख्याएं क्या आती हैं। पाँच बटे तीन में पाँच का गुणा करेंगे तो आएगा पच्चीस बटे पंद्रह, फिर है प्लस, फिर तीन बटे पाँच में तीन का गुणा करेंगे अंश और हर में तो आएगी संख्या नौ बटे पंद्रह। तो बन जाती है पच्चीस बटे पंद्रह प्लस नौ बटे पंद्रह। तो यहाँ हम पंद्रह और पंद्रह का एलसीएम लेंगे तो क्या आएगा, एलसीएम निकल कर पंद्रह, और संख्या क्या आ जाएंगी ऊपर, पच्चीस प्लस नौ। पच्चीस प्लस नौ करते हैं तो आंसर क्या आएगा, चौंतीस बटे पंद्रह। अब हम क्या करेंगे, पंद्रह का भाग चौंतीस में देंगे तो अपना आंसर निकल कर आएगा दो सही चार बटे पंद्रह। अब इसी प्रकार से आपको तीसरा सॉल्व करना है। अब देखते हैं चौथा, माइनस तीन बटे माइनस ग्यारह प्लस पाँच बटे नौ। तो यहाँ भी हर समान करने के लिए माइनस तीन बटे माइनस ग्यारह में नौ का गुणा अंश और हर में करते हैं और पाँच बटे नौ में ग्यारह का गुणा अंश और हर में करते हैं। तो गुणा करने पर हमारी संख्याएं निकल कर आती हैं सत्ताईस बटे निन्यानवे प्लस पाँच बटे नौ में करेंगे ग्यारह का गुणा तो आएगा पचपन बटे निन्यानवे। तो यहाँ हर हमारा समान आ गया। तो एलसीएम लेंगे निन्यानवे और निन्यानवे का तो अपना क्या निकल के आएगा एलसीएम निन्यानवे, और ऊपर संख्या आ जाएंगी सत्ताईस प्लस पचपन। सत्ताईस और पचपन को प्लस करेंगे तो क्या आएगा, बयासी बटे निन्यानवे। तो ये अपना चौथे का आंसर हो गया। अब आपको इसी प्रकार से पांचवा, छठा और सातवां भी सॉल्व करना है।
अब देखते हैं प्रश्न दो, ज्ञात कीजिए। इसका पहला है सात बटे चौबीस माइनस सत्रह बटे छत्तीस। तो यहाँ हमें दिया है माइनस, तो जैसे हम प्लस में कर रहे थे एलसीएम लेके, उसी प्रकार से हम यहाँ भी सॉल्व करेंगे। तो आंसर देखते हैं पहले का, सात बटे चौबीस माइनस सत्रह बटे छत्तीस। तो यहाँ भी हम हर समान करेंगे। तो हर समान करने के लिए सात बटे चौबीस में तीन का गुणा अंश और हर में करेंगे और सत्रह बटे छत्तीस में दो का गुणा अंश और हर में करेंगे। तो गुणा करने पे हमारा सात बटे चौबीस में तीन का गुणा करने पर संख्या आती है इक्कीस बटे बहत्तर, फिर लगा है माइनस, तो यहाँ भी हम माइनस लगाएंगे। फिर सत्रह बटे छत्तीस में दो का गुणा करेंगे अंश हर में, तो आएगी संख्या चौंतीस बटे बहत्तर। तो यहाँ हमारा हर समान आ गया। अब हम यहाँ एलसीएम लेंगे तो एलसीएम लेने पे क्या आएगी संख्या बहत्तर और ऊपर आएगी संख्या इक्कीस माइनस चौंतीस। तो इक्कीस में से चौंतीस को माइनस करेंगे तो क्या आएगा माइनस तेरह, बटे में क्या चल रहा है बहत्तर। तो यहाँ हमारा पहले का आंसर आ गया माइनस तेरह बटे बहत्तर। अब हम देखते हैं दूसरा, पाँच बटे तिरसठ माइनस ब्रैकेट में है माइनस छः बटे इक्कीस। तो यहाँ भी हम क्या करेंगे, पहले हर को समान बनाएंगे। तो हर समान बनाने के लिए क्या करेंगे, पाँच बटे तिरसठ में अंश और हर में एक से गुणा करेंगे और माइनस छः बटे इक्कीस में अंश और हर में तीन से गुणा करेंगे। तो गुणा करने पर हमारी संख्या क्या निकल के आएंगी, पाँच बटे तिरसठ में गुणा करेंगे एक का तो आएगा पाँच बटे तिरसठ और माइनस छः बटे इक्कीस में तीन का गुणा करेंगे अंश और हर में तो संख्या आएगी माइनस अठारह बटे तिरसठ। तो यहाँ हमारा हर समान आ गया। तो एलसीएम निकालेंगे तो एलसीएम लेने पे क्या आएगी संख्या तिरसठ और ऊपर क्या आ जाएंगी संख्याएं पाँच माइनस और ब्रैकेट में क्या आएगा माइनस अठारह। तो माइनस माइनस मिलके क्या हो जाएंगे प्लस, तो पाँच प्लस अठारह बटे तिरसठ। पाँच और अठारह को प्लस करेंगे तो क्या संख्या आ जाएगी तेईस बटे तिरसठ। तो हमारा दूसरे का उत्तर आ गया तेईस बटे तिरसठ। अब हम देखते हैं तीसरा, माइनस छः बटे तेरह माइनस फिर है ब्रैकेट में माइनस सात बटे पंद्रह। तो यहाँ भी हम हर बराबर करेंगे। तो हर बराबर करने के लिए माइनस छः बटे तेरह में अंश और हर में हम पंद्रह का गुणा करेंगे और माइनस सात बटे पंद्रह में तेरह का गुणा अंश और हर में करेंगे। तो गुणा करने पे क्या संख्या आएंगी, माइनस छः बटे तेरह में पंद्रह का गुणा करेंगे तो संख्या आएगी माइनस नब्बे बटे एक सौ पंचानवे और माइनस सात बटे पंद्रह में तेरह का गुणा करेंगे अंश हर में तो संख्या आएगी माइनस इक्यानवे बटे एक सौ पंचानवे। तो हमारा यहाँ बन गया क्वेश्चन माइनस नब्बे बटे एक सौ पंचानवे माइनस ब्रैकेट में माइनस इक्यानवे बटे एक सौ पंचानवे। तो यहाँ हम एलसीएम लेंगे तो एलसीएम लेने पे क्या आएगी संख्या एक सौ पंचानवे।
तो एलसीएम लेने पे एक सौ पंचानवे आएगा तो ऊपर संख्याएँ आएँगी माइनस नब्बे माइनस ब्रैकेट में माइनस एक इक्यानवे। तो यहाँ हम देखते हैं माइनस नब्बे, माइनस माइनस दो चिन्ह एक साथ आ गए तो माइनस माइनस मिलकर होते हैं प्लस। तो क्या आ गया अपना माइनस नब्बे प्लस इक्यानवे बटे एक सौ पंचानवे। तो यहाँ माइनस नब्बे और प्लस इक्यानवे, तो माइनस प्लस मिलके क्या होते हैं माइनस। तो माइनस करने पे क्या आएगा अपना आंसर एक बटे में क्या है एक सौ पंचानवे। तो तीसरे का अपना आंसर आता है एक बटे एक सौ पंचानवे। अब इसी प्रकार से आपको चौथा और पांचवा सॉल्व करना है। अब देखते हैं प्रश्न तीन, गुणनफल ज्ञात कीजिए। तो यहाँ हमारा पहला है क्वेश्चन नौ बटे दो गुणा ब्रैकेट में दिया है माइनस सात बटे चार। तो हम देखते हैं आंसर। नौ बटे दो गुणा ब्रैकेट में दिया है माइनस सात बटे चार। तो गुणा में अंश का अंश में गुणा होता है और हर का हर में। तो नौ का गुणा किसमें होगा? माइनस सात में बटे दो का गुणा होगा चार में। तो गुणा करने पर क्या संख्या आती है हमारी? माइनस तिरसठ बटे आठ। अब हम क्या करेंगे? आठ का भाग करेंगे माइनस तिरसठ में। तो यहाँ हमारा आंसर निकल के क्या आएगा? माइनस सात सही सात बटे आठ। तो पहले का आंसर हमारा आ गया माइनस सात सही सात बटे आठ। अब हम देखते हैं दूसरा, तीन बटे दस गुणा ब्रैकेट में दिया है माइनस नौ। तो यहाँ हमें माइनस नौ के हर में कुछ नहीं दिया तो क्या मानेंगे हम? एक। अब हम क्या करेंगे? अंश का अंश में गुणा करेंगे और हर का हर में। तीन का गुणा करेंगे माइनस नौ में बटे दस का गुणा करेंगे एक में। तो गुणा करने पे क्या संख्या आ जाएंगी? माइनस सत्ताईस बटे दस। अब हम दस का भाग देंगे माइनस सत्ताईस में, तो अपना आंसर आएगा माइनस दो सही सात बटे दस। अब इसी प्रकार से आपको तीसरा, चौथा, पांचवा और छठा सॉल्व करना है। अब देखते हैं प्रश्न चार, निम्नलिखित के मान ज्ञात कीजिए। तो पहला है माइनस चार भाग दो बटे तीन। तो हम देखते हैं यहाँ भाग दिया है तो हम भाग हटाएंगे तो क्या आता है? गुणा। गुणा आएगा तो जो बाद वाली संख्या है वो क्या हो जाएगी? पलट जाएगी। दो बटे तीन का क्या हो जाएगा? तीन बटे दो। तो हम देखते हैं आंसर माइनस चार, भाग की जगह क्या लगाएंगे? गुणा। फिर है दो बटे तीन, तो संख्या पलट के क्या हो जाएगी? तीन बटे दो। तो अब हम करते हैं दो का भाग माइनस चार में तो क्या बन जाएगी संख्या? माइनस दो, ऊपर क्या दिया है और गुणा तीन। तो माइनस दो का गुणा तीन में करेंगे तो क्या आएगा? माइनस छः। तो हमारा पहले का आंसर आ गया माइनस छः। अब हम देखते हैं दूसरा, माइनस तीन बटे पाँच भागित दो। तो यहाँ भी हम क्या करेंगे? भाग को हटाकर गुणा लगाएँगे तो संख्या पलट जाएगी। दो का क्या हो जाएगा? एक बटे दो। तो माइनस तीन बटे पाँच गुणा एक बटे दो। तो अंश का अंश में गुणा करेंगे और हर का हर में। तो माइनस तीन का गुणा एक में करेंगे और पाँच का गुणा दो में। तो गुणा करने में क्या संख्या आएगी? माइनस तीन बटे दस। तो हमारा दूसरे का आंसर आ गया माइनस तीन बटे दस। अब इसी प्रकार से आपको तीसरा सॉल्व करना है। अब हम देखते हैं चौथा, माइनस एक बटे आठ भाग तीन बटे चार। तो यहाँ भी हम भाग की जगह क्या लगाएँगे? गुणा। और तीन बटे चार का क्या हो जाएगा? चार बटे तीन। तो हम देखते हैं माइनस एक बटे आठ गुणा चार बटे तीन। तो अब हम क्या करेंगे? अंश का अंश में गुणा करेंगे और हर का हर में। सबसे पहले हम चार का भाग देते हैं आठ में, तो चार एकम चार और चार दूनी आठ। तो क्या संख्या बन जाएगी? माइनस एक बटे दो गुणा एक बटे तीन। अब हम करते हैं अंश का अंश में गुणा और हर का हर में। माइनस एक का गुणा करेंगे एक में और दो का गुणा करेंगे तीन में। तो गुणा करने में क्या आंसर आता है? माइनस एक बटे छः। इसी प्रकार से आपको पांचवा और छठा सॉल्व करना है। अब हम देखते हैं सातवां, तीन बटे तेरह भाग माइनस चार बटे पैंसठ। तो यहाँ भी हम क्या करेंगे? भाग की जगह गुणा लगाएँगे। तो माइनस चार बटे पैंसठ का हो जाएगा पैंसठ बटे माइनस चार। तो अब हम क्या करेंगे? अंश का अंश में गुणा करेंगे और हर का हर में। तो सबसे पहले हम तेरह का भाग देते हैं पैंसठ में, तो क्या आएगा? तेरह एकम तेरह और तेरह पंजे पैंसठ। तो क्या संख्या बचेगी? तीन बटे एक गुणा पाँच बटे माइनस चार। तो अब हम करेंगे गुणा, अंश का अंश में और हर का हर में। तो तीन का गुणा करेंगे माइनस पाँच में बटे एक का गुणा करेंगे चार में। तो तीन का गुणा माइनस पाँच में करते हैं तो क्या आएगा? तीन पाँचे पंद्रह, माइनस पंद्रह बटे चार। तो माइनस पंद्रह बटे चार आया है तो चार का भाग हम माइनस पंद्रह में देंगे। तो क्या आंसर आ जाएगा? माइनस तीन सही तीन बटे चार। तो हमारा सातवें का आंसर आ गया माइनस तीन सही तीन बटे चार। Thank you students.